हेलो फ्रेंड्स वागते हैं अमारे शुटिप चानल पे फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में रिवीव करेंगे अब भी सेव दुधाया दोरन निर्देशी 13 अगस 2021 में रिलीज हुई वुई दा प्राइड आफ इंडिया मुवी के बारे में दोस्तो आज की इस वीडियो में बाते करेंगे वुई दा प्राइड आफ इंडिया मुवी के रोमांटिफेक्ट जो आप नहीं जानते होंगे दोस्तो आप बात करेंगे इस मुवी की बारे में तब तक फ्रेंड आप अमारी यीशुटिप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ने किए दख फ्लीज लाइक और सब्सक्राइब करके और साथा बेल एकन प्रेस करना ना बुले दोस्तों बात कर लेते इस मुवी की बारे में भूज दव प्राइड ओफ इंडिया एक आगामी भारतिय हिंदी भासा की यूद एक्षन फिलिम है जो अभिसेक दुधाया तोरण नीदेशी सनिर्मित और लिखी एतिहासिक सची घटनाओ बर अधारित है उने से कतर के भारत पाकिस्तान की यूद के दवरन एस्थापी दिया आई-एफ स्वखब्रन लीडर बीजय करनी के जीवन के बारे में है जो भूज हवाई अड़े के धतकालिन प्रवार्वित थे जिनों ने और उनकी टीमों ने तीन से स्थानिय महिलाओ की मदद की मदद से वायू सेना के एर बेस का पूर्ण निर्मान किया फिल्म में अजय देगन के रूप में करनिक के साथ संजय दस सोनाक्षी सिनन नोरा फटेवी सदर केलकर अम्मी विर्क और प्रतीमा सुभास भी है 19 मार्ट 2019 को फिल्म की घोषना करने के बाद या पुष्टी की गई फिल्म में दिखाई गई सच्चे घटना भारत की सबसे आकर्षब युद संबंधी कहानिया में से एक है पाधान फोटग्राफी जुन 2019 के अंत में सुरू हुई और इसे हैतराबाद कच भोपाल इंदोर लखनाव मुंबई और कलकाता में सूट किया गया भूई दप्राइड ओफ इंडिया मूवी का नेदेशक अभिषेक दुधाया दवरा बनाई गई इस मूवी ने रोमांटिक प्रदान की गई है और दोस्तों बात करते इस मूवी का निर्मता हुसन कुमार ने किया था और दोस्तो साथी साथ इस मुवी का लेखक अविश्यक दुधाया नहीं किया था और दोस्तो बात करे इस मुजी का सुपरेश्टार देखने को और नजर आएंगे दोस्तों बात करें इस मुवी का संगीतकार अमर मुहिले नहीं किया था और दोस्तों बात करें इस मुवी का संपादक धर्मेंदर सर्मा नहीं किया था दोस्तों टी स्रीज आजय देगन एफ फिलिम सेलेक्टेड मीडिया होस्लिंग LLP दोरह बनाई गय थी और इस फिल्म को डीजनी होट स्टार दोरह वित्रित किया गय था और दोस्तों बात करें बूज दा प्राइड ओफ इंडिया मूवी का समय सी मां 113 मिनट की बनाई गई थी बूज दा प्राइड ओफ इंडिया मूवी यह फिल्म 3 से गुजराती महिलाओं की कहानी है जिन्हों ने बंगलादेश और पाकिस्तान योद के दोरान भारतिय वायू सेना की सहायत की 19 मास 2009 को भारत पाकिस्तान के योद की सची घटनाओं पर भोशन कुमार्ग ने फिल्म की घोषना की फिल्म ने उनई से 71 के भारत पाकिस्तान की योद की घटनाओं दर्शा गया है जहां गुजरात के भोशन में तीन से इस्थानिय माईलाओं ने नस्ठ हुए एरवेस के पुन्य निर्मान के मदद की अजय ने बीजय करनिक को चरित्री किया और वह भी भुमिका के लिए एक मात्र विकल्ब थे अन्य कलाकारों में संजय दत, सोनाची सिंग, एमी वीर की और राना दागुबाटी सामिल थे फिल्म विर्क की दूसरी हिंदी फिल्म है दाचिन की आविनेत्री प्रतीमा सुभास ने बाद में इस फिल्म से जूटकर बॉलिवुड में कदम रखा प्रनीती चोपड़ा को फिल्म में जासुशी का किरदार निभाने के लिए साइन किया गया था लेकिन फिल्म की सुटिंग की कारण उनकी दूसरी फिल्म का साइन के साथ कलेस होने का कारण उन्होंने नौंबाव 2019 में फिल्म से बाहर होने के विकल्प चुना जन्वारी 2020 में नेरा फतेही को चोपड़ा के प्रति एस्थापना के रूप में चुना गया बादने जन्वारी में दागुबाटी ने स्वास्ते मुद्धों का हवाला देते हुए फिल्म से बाहर कर दिया और उनकी जगा सरत केलकर ने लेली संजयदात ने 25 जून 2019 को हैदराबाद ने फिल्म की सुटिंग सुरू की फिर उन्हों ने और अजयदेगन सहित अन्य कलाकारों ने फिल्म के अगले बाग को सुरू करने के लिए भोबाल इंदर लखनाव और मुंबाई कलकाता की यात्रा की अजयदेगन और सुनाक्ची सिंगन पर चरित्रे एक गीत दिसंबर 29 के अंत में अच्छा में फिल्म आया गया था भूल द प्राइड ओफ इंडिया एक परियाड वार ड्रामा वॉलिवूड फिल्म है जिसमें अजयदेगन संजयद सुनाक्ची सिन नेराफटे ही और एमी विर कहम कीरदार को निभाया है फिल्म को अभिश्यक दुधाया निर्देश कर रहे थे और घुशन कुमार गिन्नी खनुजा कृष्णा कुमार वाजीर सिन और खुद अभिश्यक दुधाया फिल्म को प्रियोश किया था पहले यह फिल्म 14 अगस 2020 को बड़े परदे पर रिलीज होने वाली थी लेकिन इसे पोस्ट फोन कर दिया गया था जिसके बाद इस फिल्म के रिलीज नई डेट 14 अगस 2021 को बनाया गया था देश बर में हैलिक हमारी के चलते फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने की फैसला कर दिया था बुज द प्राइड ओफ इंडिया सची घटना पर आधारित एक फिल्म है जिसकी कहानी हुने से 71 के भारत पाकिस्तान के युद के युद पर वेस्ट है जिसमें अजय देगन ततकालिन भुज एयर पोर्ट में इन चार्ज विजय करनी से किर्दार में आहम इस युद के दोरान भुज द प्राइड ओफ इंडिया सची घटना पर आधारित है अधारित एक फिलिम है जिसकी कहानी उने से 71 के भारत पाकिस्तान के युद पर वेस्ट है जिसमें अजय देगन ततकालिन भुज एयर पोर्ट के इंचार्ज विजय करनी के किर्दार में है इस योद के दवरान इस वेडरेन लीडर विजय करनी भूज एयरपोट पर अपनी टीम के साथ मौजुद थे जहां एक एयर रेस्ट्रिक हवाई पट्टी तबाह हो गई थी इसी दवरान पाकिस्तान की तरफ से बारी बंबारी की जा रहा था इसी समय एयरवेस पर इनके साथ 50 एयरफोर्ट और 60 डिश्फ्रेक सिक्रोटी लोग मौजुद थे विजय करनिक और उनकी टीम ने इलाके की मैलाओ की मदद से हवाई पट्टी को फिर से तयार किया उन्होंने इलाके की तीन से मैलाओ के साथ मिलकर उसे फिर से तयार किया ताकि भारत की सेनक के जवानों को लेकर जाने वाली फ्लाइट यहां आसानी से लेंड कर सके कहानी फिलिम की शुरुवात होती है आठ दिसंब उने से कातर से जब पकिस्तान वायू सेना को जेट बिमान ने भोज में भारत वायू सेरा की हवाई पटी पर लागतार बंबर साय भारी वाई के बीच भोज एयरपोर्ट के इंचाज बीजय करनिक अज्जय देगन इस्था करना करते है कहानी एक हफ्ते पीछे जाती है और बताया जाता है कि पूर्वी पाकिस्तान अब बंगला देश को पच्मी पाकिस्तान के दमन से निकलने में भारत ने सहायता दी थी जिसे लेकर उने से गहतर इसे कहतर दिसंबर में भारत पाकिस्तान युद्ध सीड़ापूर्वी पाकिस्तान में भारत की स्थीति कंज़ोर करने के लिए पाकिस्तान ने भारत के पश्मी छत्रों पर हमला किया जो हमला किया वो भूज को अपने कब्जों के कब्जों में करना चाते है रनीती के तहत विभीन भारतिया हवाई अड़े पर बंबारी की गई बूज एयरवेस भारतिये वायु सेना के प्रमुक छेत्र में प्रमुक छेत्र में से एक था जहां पाकिस्तान ने भारी तबाई मचाई है भारतियों वायु सेना को सीमा सुरचा बल्क से हवाई पटी को वहल करने की उमीद थी लेकिन वो नहीं हो सकता क्योंकि उसकी समय पाकिस्तान ने लेंगवे वाला में भी यूद के छेड़ दिया इस दवरान भूज के माधपूर के तिन से ग्रामियों ने ज्यादतर महिलाए और महिलाए ने 72 घंटे के भीतर चाति ग्रस्ट एयर वेस्ट की सम्मानत करते देश की रच्छा के लिए मदद बढ़ाने के फैसला किया फिलिम इसी घटना के इतगीर्दी घूंती है कैसे बिजय करनी ने उस यूद के बहत पुर्ण भूमिका निभाई है फिलिम में डेर खामिया है जो इसे देखना आपके लिए हर मिनेट के साथ मुश्किल करती है कहानी के बारे में बात करें तो भूज की शुरुवात में दिये डिस्क्लेमर में साफ कर दिया गया है कि यह फिलिम क्लापनिक है और इसका सच्चाई से कोई वास्ता नहीं है आगे क्या है इस फिलिम में जाने हमारे रिविव में सवतंत्र दिवस के मोके पर बॉलीवूड हर साल से बढ़कर एक फिलिम रिलीज करता है जिसका इंतजाग दर्सकों बेसबरी से होता है इसी साल सवतंत्र दिवस के मोके पर रिलीज हुई वूई दा प्राइड आफ इंडिया आपके पहले ही भूज के बारे में आपको बताऊं क्या कहा है या सुचने के लिए अपने दिमाग पर वह खुत जोर डालना पड़ा है तकरीबन दो घंटे की इसी फिलिम के देखने के बाद मुझे लग रहा है कि मेरे साथ बहुत बड़ा मजाग हुआ है सच कहूं तो ये फिलिम किसी मजाग से भी कम नहीं है फिलिम की कहानी उनेश से 71 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच योद की है इस दवरान पाकिस्तानी सेनिक ने उसके एरवेस पर जोरदार हामला किया था जिसके बाद वहाँ पास के गाओं माधार पर में रहने वाली 3 से महिलाओं ने आपनी जिन्दगी को दाव पर लगा कर इंडियान एरफोर्स के रन्वे की रास्तर रातो रात मरमत कर डाली ताकि वहाँ बारतिय सैनिक उनकी मदद के लिए पहुंच से के भूज एरवेस से स्वाटर लीडर विजय करनी आजय देगन ने रन्वे पट्टी को रिप्यार करने के लिए उन इस्थानिय लोग को प्रेरित किया था यहां फिलिम संकट की बड़ी में देश की नागरी को और इंडिया आडरम फोर्स के सहयों की याद दिलाती है रिवीव साल उनाई से एकातर में इंडिया पाकिस्तान यूद से बंगलादेश की अजादी की कहानी परिमान थाज चुकि भारत में वेश्ट पाकिस्तान जो अब पाकिस्तान है आत्याचारों के बाद उसके अलग होने में इस्थ पाकिस्तान अब बंगलादेश की मदद की खौलया है पाकिस्तान भारत के वेटर्स रिजन पर इसलिए हामला करता है ताकि इसके बाद वो भारत से सवदा कर सके और बदले में इस पाकिस्तान हासिल कर सके इसी एस्ट्रेजी के तहत कई इंडियन एयरवेस पर भंबारी की गई भूज एयरपोर्ट इंडियन एयरपोर्ट फोर्स जब से महत अपुन ठीकाने में एक साथ जिसे काफी नुकसान पहुचाया गया था आठ दिसंबर की राद पाकिस्तान एयरफोर्स की फाइटर जेटर स्किन ने करीब 14 से अधिक नापाम बंबूज के इंडियन एयरवेस के रनवे पर गिरा है इसकी वज़ा से रनवे इस तरह बरबाद हुआ कि वहाँ से एयरकास्ट की लेंडिंग और टेक आफ मुश्किल हो चुका था चुकि इस हमले में रनवे के आलावा भूच को कंटेक्ट करने वाले सभी रास्ते पर जोड़दार हमला किया गया था इसलिए बरडर सिक्रेटिक फोर्स को भी वहाँ तक पहुचाने में काफी वक्त लगा था और उस वक्त इंडियन एयरफोर्स वक्त और रनवे पर काम करने के लिए मज़दूरों के कमी से जूज रही है इस मुश्किल घड़ी में माधार के तीन से आपनागरी को ने देश के जवाबों के लिए मदद का हाथ उठाया जिन में से आधी कांद महिलाये थी जैस को दुश्मनों के साथ में जाने से जान से बचाने के लिए बहतर घंटे के अंदर सब से बहतर घंटे के अंदर सबने मिलकर एयरवेस के रनवे को रिपेर कर डाला डिरेक्टर अभिसेक दुधया की फिल्म भोज दे प्राइड आफ इंडिया यहीं इन्हीं यूद की बाहुंदुरी की साधहारन कहानी है जो कहीं जानी जरूरी है अजय देगन ने इस कहानी को जिस दिलेरी के साथ पेस किया है वह संदार है भोज मेकर्स ने पहले ही डिस्क्लेमर में यह साथ कर दिया है कि फिल्म की कहानी सची घाटनाओं पर प्रेरित है लेकिन कलापनिक है यानि यह बात यह बताता है कि इतिहास की इस कहानी को दोर दहराने के लिए नाटे के अप्रोच का भी इस्तेमाल किया किया गया है फिल्म कई बार कहानी की बारिकियों से दूर होती है दूर होती नजर आती है फिल्म की कहानी मिल्टरी अप्रेशन के साथ इमोशन वाजन दिया गया है रन्मे रिपेअर के बाद तेज आवाज से भजन गाया जा रहा है जो की एक गुप अप्रेशन है और यह अलग हमले को बुलावा देता है पस्तों में कहानी कुछ ऐसी थीकी भूज की मिलाए हरे रंग के कपड़ों में जाती है और सरीरी के उपर गोवर की स्ट्रिप लगाती है ताकि दुश्मनों की नजर से खुद को बचाया जा सके वहां तो ड्रामे नजर अंदाज किया जा सकता है लेकिन इस तरह की कहानी के तर्ख को ताक परक रखना डाइजेस्ट नहीं होती कहानी को थोड़ी और साउधानी की साथ लिखी जानी चाहिए फास्ट हाप धेर सारे कैमियो केकस और बेमो के बहादुरी के भासन की काफी बिखरा सा लगता है भूज एर वेस पर अटेक को अल्टा पुल्टा दिखाया गया है हाला कि फिल्म सेकेंड हाप में अपने रियल रियल लोकेशन पर आती है जिस पर यह कहानी बनी है हाला कि कहानी आपको थाम कर रखती है बिख हाटो पोस्ट और देश की सुरच्छा में लोगों एक से विश्चैनी को को लेकर ट्रॉक को सहारे प्लेन को लेंड कराते हैं सबी सीन एक्षन गेम संदार में असमान में फाइटर प्लेन के बिच की जंग भी को आपको बांद कर रखती है साउंड और बीजू अल बिग स्क्रीन के हिसाब से हैं बी एफ एक्स बीकुल साधारन है साउंड आपको रन भूमी तक रन भूमी तक ले जाने के लिए काफी है अजय देगन के सले मोशन के लिए सक्र है जो और वह अपने केरेक्टर की केरेक्टर में पूरी तरह से ढ़ले नजर आ रहे हैं संजय दा सुनाची सिन सदर केलकर नोरा फतेही और एमी विरकी ने अपने किरदार को बहुबी निवाया है नवनी परिहार भी इंद्रा गांधी के केमियों के रोल पर जच रही है भोज फिलिम रिव्यू अजय देगन स्टार्ज भोज दा प्राइड आफ इंडिया उने से कतर के भारत पाकिस्तान के यूद पर बनाई गई है लेकिन तड़कते भड़कते डायलोग उथले केरदारों और यूद के महल वालों ओवर्डोज ने मजा किरकिरा कर दिया है अजय देगन अभिनिति अभिश्यक दुधाया की फिलिम बोज दा प्राइड आफ इंडिया शोतरत दिवास से पहले रिलिज हुई है यह फिलिम उने से एक हातर के भारत पाकिस्तान के यूद के दरन एक पिरियाड वार्ड ड्रामा है बारतमान के डिजनी हार्ट स्टार पर एस्ट्रीन फिलिम हार्तिय वाईव सेना की यात्रा के एक कलापना पुर्ण कर्थन है सोडरन लीडर विजय करनिक अजय देगन भुजद प्राइड मुवी भुज हावाई अटे के ततकालिन परिवारी थे जिन्होंने अपनी टीम के साथ और मधापार के एस्थानिय गाओं की चीन से महिलाओं की मधा से पाकिस्तानी सेना दरा बार बार बंबारिक से नस्ट ह दूए आएएफ आएएफ बेस का पुर्ण निर्मान किया था सटान लीडर विजय ने दुस्वन को सैनिकों सैनिकों को भातिये छेत्रा पर कज्चा करने के से रोकने की कोशिश कर रही है सेना तक पहुचने में महतरपुन बेंक आप में मदद की थी यह घतना अपने आप के लिए एक संदार पहलू है कि कैसे नागिकों की विर्ता से सटंत्रा के बाद से दो बडोसी देशों के बीच चल रहा है एक छेत्रिये यूद के महतरपुन जमिन खोने से बचाने में भारतिये सेना की मदद की अलाकि कागज पर सुनने में यह कहाली जितनी अकर्ष लग लखट लखटती है नजर आती है और वैसी वैसी अमिट छाप नहीं छोड़ पाती है जैसी कि उसके अफेच की जा रही थी कहानी जिस तरह से आगे बढ़ती है वह वास्तविक्ता से बिलकुल अलग है और गाने वा डांस सीन का अनौस्यक रूप से आना फिलिम के मूड को खबर कर देता है जहां प्रियड में और यूद नाटक आजकल अर्थवादी अंदाज लेते जा रहा है वहीं वुज़ प्राइड आफ इंडिया इससे थोड़ी दूर है मुख्य कलकारों के अलावा बड़े कलकारों की टीम बिन तैयारी के काम करती महशूस होती है परभावित ढंग से एक यूद की कहानी जीवित नहीं होती कहानी कहने के सौली अत्यधी नाटे किये है जिसमें मैलाय यूद के बीच में तूटे हुए रन्वे की मरामत करते समय बक्ती गीतों की और चली जाती है एक या एक सेनी को कई दुस्मनों को मार डालता है या फिल्म फुल्द प्राइड अफ इंडिया में इंडिया फिल्म वी एफ एक्स और एनिमेशन का काम पास करने योग है और अजय देगन संजय दत और एक हद तक सरद केलकर को भी अपनी वरिता दिखाने के लिए पर्याक्ट चन मिलते हैं पर अगर आप एक नए सोतंत्र दिवस मनरोंजक की तलास है तो वीकेंड का माजा लेने के लिए या फिल्म देख सकते हैं बीते साल करोना संक्रामन से पहले रिलीस हुई फिल्म तनाजीर दा अनंग आंसंग वारियर्स पारियर्स जिस एक चीज के लिए वर्षो बर्षो बर्षो बर्ष मिशाल के तोर पर याद की जाएगी यह वह है एस वह इस वीजुल इफेक्स इन्हें बनने के बनने वाली कंपनी अजय देगन की कहीं एन हावाई वी एफेक्स वाला इसी कंपनी ने फिल्म भूश द प्राइड ऑफ इंडिया के वीजुल इफेक्स भी तयार किये फर्क बस फिल्म के निर्देशक का है पीवी पर हजारो एपीशोड बना चुके मुकेश दुदेया उर्फ अभिशेक दुधाया ने अपनी डेवी फिल्म में जो किया है उसके लिए अजय देगन के फैंस उन्हें अर्षे तक माव नहीं करेगा करेंगे देश भक्ती दिलेरी और धर्ती का दम दिखाने वाली अच्छी खास कहानी का उन्होंने चार चार पटक लेकों के चलते पूरा गुंडा गोवर कर दिया है कम लोगों को ही पता होगा कि भोज की जिस हवाई पट्टी को रातो रात बना कर भारती वाई सेना की भीमान वहां उतारने के लिए भुज एयरपोर्ट के इंचार शोडरन लीडर बीजय करनिक ने आसपास के गाओं की मैलाओं की मदद गरी थी उसे पूरा गोवर से लिपत गया था ताकि पकिस्तानी बीमानों को आसानी से नजर ना आए सके हाला की फिल्म में ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया है और शुरू में इस इस बात की जिक्र भी है की फिल्म एति हासी घटनाओं पर वास्तविक चरित्रन नहीं है फिल्म भूई दर प्राइड आफ इंडिया से अजय देगन्स के फैंस को काफी उमीद रही है पिछले साल सौतंतर दिवस पर रिलीज होने के लिए तयार हो रही फिल्म साल बरबाद उसी मौके पर रिलीज हो रिलीज तो हुई लेकिन इस बीच इसके नामक से आयो डिन उडाव चुका है बड़ी फिल्म को सीधे ऊटिटी पर रिलीज करने के दिजनी बिजनी प्रॉन हाट एस्टार के पिसने पिछले साल खोसित अक्रॉस साम फास्ट देंफास्ट फास्ट फॉस रही की पहली सिर्लीज की गई थी इस त्रीज की अधिक लिए फिल्म का शर्म एसी ही रहा सिवाए लूट केस्ट और विग बूल के सिरीज की दूसरी फिल्म फिल्मों शड़क टू और भूज दा प्राइड अफ इंडिया में संचे दत दिखे और दोनों फिल्म में उसाद से भी खराब फिल्में रही फिल्म भूज दा प्राइड अफ इंडिया को कुछ देर रच्छ मंत्री राजनात सिंग ने वी देखा और अजयर देगन को भविश्य के लिए सुबकामनाय दी फिल्म का वर्तमान साइद उनकी भी अच्छा नहीं लगा फिल्म भूज दा प्राइड अफ इंडिया अच्छी है भी नहीं है नहीं एक तो किसी फिल्म की कहानी जब इसे हीरो को सुनानी पड़े तो पाठक कथा की कंजोरिया का परदा फास वहीं हो जाता है फिल्म के निर्देशक शुरू से 40 मिनेट तक तो समझ नहीं पाते की फिल्म को किस कौरट बिठाना है और इस चकर में जूला जूला फिल्म के साथ ने इस तकर में जूल जूलती फिल्म हाथ से निकल जाती है बोज की हवाई पटी से जिस मुल काथना पर फिल्म बनती है वह फिल्म के आखरी 40 मिनेट में 40 मिनेट में है और उसके बाद भी फिल्म बहुत बच्कानी लग दी है फिल्म सेर सोर सार की तरह यहां भी दिकात वहीं है कि निर्मताओं के देश भक्ति के तड़कते से फिल्म बेचनी है लेकिन देश भक्ति के तड़के मशाले हर बार एक जैसी नहीं हो सकते फिल्म बोई दा प्राइड अफ इंडिया देखने के बाद तो सोर सा भी बहतर फिल्म लगने लगी है अजय देगन ने फिल्म बोई दा प्राइड अफ इंडिया आपने पहले साट से ही खरावी वी एफ एक्स के चलते पकट खोदेती है फिल्म अभियान के लिहाज से अच्छी अच्छी नहीं है नोरा फदेई का पूरा पूरा ट्रेक खोद देखकर यू लगता है कि ती स्रीज ने फिल्म में पैसे श्रीप इसी हिंसे के लिए लगाया है वो आइटम नंबर के लिए ठीक है एक्टिंग उसके बस की बात अभी नहीं है वहीं हाल प्रनीता सुभास का है मराठी हीरो के पंजाबी गाले में दीखे प्रनीता फिर क्लाइमेक्स में रोल चलाती दीखती है इंदर कुछ फिल्मों से अजय की पत्नियों बनने वाली नाइका फूटेज हिंदी सिनेमा में लगतार कम हो जा रहा है यह एक सोद काम भी से हो सकता है असुनाची सिन्न ने फिल्म में अच्छा काम किया है गुजराती बाल गुजराती बाला की बाहुदरी दिखाने में भले उन्होंने नकामी तेदुआओ पर देपर मारा हो लेकिन उन्होंने उन्होंने हाव भाव उन्हों के हाव भाव तारीफ के काबिल है सरद कलकर संजयदत मह मैं है सेटी जैसे कलाकारों ने फिल्म की फिल्डिंग फिल्म की फिल्डिंग ठीक से जान तो लेकिन असली पीच ही रही कमजोर निकली फिल्म की एमी विप एयर फोर्स फाइलट के तोर पर काम किया है फिल्म पाठक अभियान निर्देशक तकनिक पस्व के अलावा अपने संगित में भी मत खाती है एक तो उन्हें से एकहतर में माराठी नायक पर पंजाबी गाना फिल्मा कर ही इसके निर्देशक ने अपने पैरों पर कुलहाडिया मार ली है बाकी रही सही सह कर पूरी कर दी है क्लाइमर्स में बजने वाले इसे बेहद बाच काने के कोशिस यहां हकीकत के गाने पर चले फीदा जाने ओ तना साथियों की नकलिक करने की लेकिन खैफिया आजमी बनने के लिए असल की सायरी पर जिन्दा रहा होता है वहां गाओं की मैलाओं के सामने सुनाई गई साबित कभी ता अच्छी है फिल्म को कुल मिला कर जो एक एस्टार मिलता है वहां है इसके हीरो अजय देगन की बहुदरी के लिए अपने बेहतरिन दोर में उन्होंने सिर्फ देशभक्ती फिल्म के नाम पर ये फिल्म करने की हिम्मत दुटा ली अपने हिस्से का काम भी उन्होंने बहुत बढ़िया किया है लेकिन दो घंटे से भी कम की ये फिल्म देखना किसी चुनवती से कम नहीं है अजय देगन की भूज दा प्राइड आफ इंडिया फैंस के लिए सुपर एस्टार की तरफ से सौतंतरा दिवस की दावत है यहीं आप फिल्म देखने के इच्छा इच्चुक है तो यहां केवल आपके लिए तयार की गई मल्टी एस्टार फिल्म के बारे में ये हर संभाव जनकारी है बूज दा प्राइड आफ इंडिया अजय देगन की बूज प्राइड आफ इंडिया फिल्म सौतंतर दिवस के वीकेंड पर रिलीज हो रही थी यहां फिल्म भारतिय एक्ता की मैला को प्रदोशित करेगी यह फिल्म उन्हें से एकहतर के भारत पाकिस्तान के यूद के दोरान किस तरह हमें जित मिली पर उस बात करेगी उस लडाई ने भूज में भारतिय वायू सेना की हवाई पटी नस्ट हो गई थी इसके बाद गुजरात की तिन से स्थानिय मैलाओ ने AIF सोडरन लीडर विजय करनिक ने नेतित्रक्यों में एरवेस ने पूर्णी मान के लिए दिन प्रती दिन विर्था पूर्वग काम किया यह फिलिम 13 अगस को डिजनी फ्लस्ट में रिलीज होता है अभिनेता दुधया अभिनेता दुधया अभिशेक दुधया दरा निर्दे सीद भूजद प्राइड आफ इंडिया में संजयदत सुनाचि सिन एमी वीर की निराफते ही सरद केलकर परमगोमिकाओ में रहे हैं उन्हे से साल उन्हे से एक हतर में भारत और पाकिस्तान के बिच हुई लडाई इंडिया पाकिस्तान उन्हे से एक हतर वार को 50 साल पूरे हो रहे हैं इस लडाई के दवरान भूज की महिलाओ के कब जजबे को सलाम करने और इंडिया एर फोर्स की संता को दरसाने के लिए आजय देगन एस्टार फिल्म भूज दा प्राइड आफ इंडिया वर्ल्ड टेली वर्ल्ड टेली वीजन प्रेमियर के लिए विल्कुल तयार किया है OTT के बाद अब यह फिल्म टीवी पर दिखाई जाने वाली है 24 दिसंबर रात आठ बजे एस्टार गोल्ड पर फिल्म भूज दा प्राइड आफ इंडिया को दिखाए जाता है यह फिल्म भूज के एक गाउं की उन तीन से जवाज महिला सक्तियों के स्रिंद जली होगी जिन्होंने अपनी जिन्दगी को ताक पर रखता है मातरा तीन दिनों में इंडिया एर फोर्स का रणवे तयार कर डाला था जो कई लोगों के नामुम्किन सा दिखाए दे रहा था यह रणवे पाकिस्तान की नापाग हरकत के कारण चाति ग्रस्थ हो गया था आपको बता दें कि इस असली घर्टना पर बनी अजय देगन की ये फिलिम इसी साल 13 अगस्थ को रिलीज हुई थी जिसे दर्शकों को काफी अच्छा रिप्रेंस भी मिला है अजय देगन ने किया मैलाओ को जजबे को सलाम मैलाओ को सक्ति के इसे जजबे को सलाम करते हुए अजय देगन कहते हैं वोज दा प्राइड अफ इंडिया जिसे 26 दिसंबर रात 8 बजे इस्टार गोल्ड पर दिखाया जाता है ये फिलिम उन तिन से मैलाओ अदिर्ट्याओ और अर्शिव अस्थानिय साहाय को सलाम करती है जो यूद के बीच बीच अपनों बच्चे को घरों में छोड़ कर हवाई मैदान को ठीक करने के जूट गई इन अवरतों ने वतन के हिफाज़त को अपनी जान को जान और परिवारों से भी उपर रखा और यहीं चीज है असली हीरो बनती है जब मैंने ही कहानी सुनी तब से ये मेरे दिल में रह गई है देश भक्ति को कई किरदार निभा चुके हैं अजय जेगन कहते हैं कि मैं बहुत सुभागय साली हूं कि मुझे अपने केरिया के शुरुवात दोर से ही देश भक्ति के किरदार को जीने का मौका मिला है मिला है शुक्र गुर्जर हूं कि स्री राज संतोसी की और से मुझे भागत सिंग जैसे देश भक्त का केदार करने का मौका मिला है तनाजी अनसंगन वार्शियर के जरिये मैंने आपनी सवी फिलिम दर्ज की और फिलिम भोज दा प्राइड अफ इंडिया आपने विक कमांडर बीमन करनी की कहानी निभार कर मुझे गरो महसूस हो रहा है तनाजी जैसे सुर्वीर योद्यक और विजय करनी जैसे वीर सपुत्रों का केरदार कर अजय देगन कहते है कि आगे भी हम ऐसे कई वीर जवानों को प्राक्रिम योद कहानियों की फिलिम पर्दे पर जीते रहेंगे और उन्हों अमर करते रहेंगे अजय देगन भारती एक अभीनेता है अजय देगन का जनांदू अप्रेल उन्हेसे 79 को भारती हिंदी फिलिम उधोग बॉलीवूट के एक जाने माने अभीनेता निर्माता और निर्देशक हैं उन्होंने अपना फिल्म सफर वर्ष उन्हेसे 91 में फिल्म फूल और काटे से सुरू किया था उन्हेसे 99 में उन्होंने महेश भट निर्देशिद फिल्म जखमा और 2002 में राजकुमर संतोसी दर निर्देशिद दर लेड़ेच अभगत सिंग के लिए सरवस्ट्रेश्ट अभिनेता का राष्ट्रिय फिल्म पुरसकार प्राप्त कर चुके हैं अजय देगन का जनम 2 अप्रेल उन्हेसे 99 को दिल्ली में हुआ था वह मूल रूप से पंजाब आते हैं उनके पीता बीरु देगन की हिंदी फिल्मों के एस्टन्टमेंट में अजय देगन की मावीन्य देगन की कुछ फिल्मों का निर्मान किया था अजय ने एस्टन्तर की पढ़ाई मुंबई से मीठी कलेज से पूरी की 24 फरवरी उने से 99 को अजय ने अभिनेत्री काजल संगर साथ फेर ले लिए पहली बार अजय और काजल की जोड़ी उने से 95 में प्रदिशी फिल्म हलचल में नजर आय थी उनके दो बच्चे नैसा जिसका जनम 20 अप्रेल 2003 को हुआ था और यूग जिसका जनम तेरा सीतम बाद 2010 को हुआ था इन्होंने फिल्म में अपने केरियर के सुरुआत उने से 99 में शुरू की थी अपनी इस शुरुआत से पहले ही इन्होंने अपने जनम नाम 20 साल के स्थान पर अपने से बदल लिया क्योंकि उनके अविनेता के रूप में लंच होने से पहले ही उसी समय कई अन्य अविनेता भी 20 साल नाम से लंच हो रहे थे इसमें मनोज कुमार के पुत्रा भी सामिल थे इन्होंने अपने फिल्म केरियर की शुरुआत फूल और काटे से की जिसके कारण इन्हेंने सर्वस्ट्रेश्ट शुरुआत है तु फिल्म फेर पुरसकार भी मिला इस फिल्म में इनके साथ मद्धू ने काम किया था इसके बाद इनकी अगली फिलिम जीगर उन्हें से बानवे थी जिसमें इन्होंने करिश्मा कपूर के साथ अभियान किया था यह फिलिम दिवाली के हब्द सब्दा हांत में रिलीज हुई और उस बर्स की सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवोड फिलिम बनी थी इस फिलिम में इस फिलिम ने काफी अच्छा दर्सकों को रोमांटिक यह दिखाई दी थी वो इद प्राइड आफ इंडिया मोवी के अभिनेता संजय दाथ का जनम 29 जुलाई उने से उन्चास एक भारतिय अभिनेता और फिलिम निर्माता हैं जिन्होंने हिंदी फिलिम हिंदी सिनेमा में उनके काम के लिए जाना जाते हैं वो थोड़े बहुत राजनीती से भी जुड़े हुए हैं संजय दाथ प्राइड इस फिलिम कालाकार एवन राजनीती ग्या सुनिल दाथ एवन अभिनेतरी निर्गिस के पुत्रा हैं उन्होंने हिंदी फिल्मों में सन उने से एकाशी में काम करना रंभ किया है उसके बाद उन्होंने कई प्रदिसित हिंदी फिल्मों में अभियान किया उनके उन्होंने फिल्मों में प्रेमी हस्या जैसी अभियान भी किये हैं प्राधी ठाग और पुलिस अधिकारी का अभियान किया जिसके लिए अपने प्रसांस को और फिलिम समलोच को अभूत पुरुआ प्रसांप्राप्त की संजय दत अप्रेल उने से तीरांडे में अतंगवादियों की सहाधा करने नौ मीनी संजय दत के जरा 29 जुलाई उने से उन्चास को वॉलिबूर सी तारे सुनिल दत और नर्गिस के घर हुआ उसकी दो वहनों है प्रियादत और नाम्रदत उनकी सिच्छा सक्षाली के पास लंस्रे स्कूल सानवार में हुआ उनकी मा का उनकी मा का मैं 1991 में उनकी प्रधान फिल्म प्रथम प्रदसन से तीन दिन पहले निदन हो गए उन्होंने फिल्म में उनके बिभीन अभियान सहीत उनके बिवादित करयो मादक प्रथम प्रदातों के लिए सेवन आधी के लिए जाना जाता है उन्होंने उन्हें से बिराशी में आवाइद माधक प्रदात रखने के आरोप में चार मह की करावस की सजा हुई थी अलावत से निकलने के बाद उन्होंने दूबर संजुक्त राज्या अमेरिका में व्यक्तित किये उनका अमेरिका में आधिकत्र समय से टेक्सास रेहाब किलनिक टेक्सास पूर्मोस किलनिक में गुजारा उसके बाद उन्होंने पुन भारत में आकर अपने केरियर की और ध्यान दिया संजैजत ने उने से 87 में रच्छा सर्मा के साथ बिवा किया सर्मा की ब्रेंट्यूमर मस्तिक की गाठ के कारण 2016 में मिर्त्यू हो गई इस दंपित के घर में उने से 88 में एक लड़की ने जनम लिया जिसका नाम तिरसला है और वो दत्य की पत्नी की मिर्त्यू और उनकी हिरासत के बाद वो अपने नाना नानी के साथ संज्यूक्त राज्या अमेरिका मेरा आती है संज्य दत का दूसरा विवा माडल रिया पिपली के साथ उने से 88 में हुआ 2004 में उनका तराग हो गई संज्य दत ने दो वर्ष डेटिंग करने के बाद 2008 में गोवाक में एक नीजी दावत ने दावत ने मन्याता जनम का नाम दिलनवाज सेक्स के साथ विवा किया एक शक्टूबग 2010 को दो जोड़ो बच्चे के साथ जनमे लड़का का नाम सराहना और लड़की की नाम इकरा रखा था एक बार कलकार के रूप में उन्हें अपने पीतादारा नेरमित फिल्म रेश्मा और सेर में उन्हें से 72 में प्रादान किया इस फिल्म में वो एक कावाली गायक के रूप में दिखाए दिये संझेदत ने उन्हें से 71 में फिल्म रांकी से ब्वाली वोड में प्रादान किया उन्हें 72 में सर्वधिक कमाई वाली फिल्म वीधाता से सितारे बने まり 84 में उनकी फिल्म जान की बाजी प्रद'Sित हुई इसके अलावा संझेदत ने कही सफल फिल्मों में से जैसे मैं आवारा हूँ, उने से 83, जीवा, उने से 86, मेरा हक, उने से 86, इमनदार, इनाम 10,000, उने से 87, जीते हैं, उने से 87, मर्दोवाली बाद, उने से 88, इलाका उने से 89, हम भी इंसान है, उने से 89, कानून अपना अपना, उने से 89 और ताकत्वर उने से 89 में भी अभ्यान किया है, वर्ष 2016 में, वर्ष 2016 में, वर्ष 2016 में, फिलिम नाम से, उन्होंने समालोच को से भी प्रसान प्राप्द किया, कि और कि उनकी कपूर के साथ, विकी कपूर के रुप में अपनी समवेदन सिल आग्रमन भूमिका के लिए प्रसान अजित की, उन्होंने महेश भाट की फिलिम कबजा, उन्होंने से 88 में, जेपी दात की फिलिम हातियार उन्होंने से 89 के लिए समलोच को के प्रसान स्प्राप्द की, बर्स उन्होंने से 99 का उनके लिए वापस का दोर रहा, उसी बर्स उनकी फिलिम वास्ताओ के लिए उन्होंने पहला फिलिम फेर पुरसकार मिला, उनकी सबसे सफल फिलिम लगे रहो, मुन्ना भाई 2006 में उत्रादों में प्रादिसित होाई इस फिलिम के लिए उनके मुन्ना भाई के अभियान के लिए विवीन पुरसकारों सहीद भारत के दतकालिन पर्थानमंति, डenter मनमोवन सिंग के भी पुरसकार मिला, संजेदत और IPL टीम के मालिक उधावमी राजपुंद्र के साथ में 16 जन्वरी 2012 को भारत की प्रतम प्रिवेशर संगठित युग समारिक कला सुपर हीट फाइट लिग की समारिक कला सुपर फाइट लिग की स्ताबना की मुंबई में उने से 93 में स्रिंखला के ब्रिद बंबी स्पोर्ट हुए संजाइदाद बॉलिवोड के उन लोगों उन कुछ लोगों में से एक थे जिस जिन पर अप्रेल उने से 93 में बंबी स्पोर्ट में सामिल होने से अपरोध लगा उन्होंने टाडा नियमों के अनुसार जिरवतार किया गया संजाइदाद के भारतिय उच्छ नैले से अक्टूबर उने से 94 में जामानत मिल गयी लेकिन दिसमबर उने से 94 में उन्हें पुन जिरवतार कर लिया गया अपरेल उन्हें से 17 में उन्हें पुन जामानत में युक्त कर दिया गया यह मामला 2006 में नैले में आया और संजाइदाद को रिली सिद्धी की जो मुंबई बंबी स्वोट के दोसी पाए गये थे पाए गये के साथ अबुसलेम से अपने घर पर हत्यारों को रखने के दोसी पाया गया था यह दवा की गई की हत्यार अतंगबादियों से जुडे हत्यारों के बड़ी खेप के हिस्सा थे 2006-2007 के दवरान संजय दतको साथ मा अर्थ रोड जेल और अपराधों के लिए तीन और अश्रों पर पुने जेल में जाना पड़ा सुनाक्षी सिना हिंदुस्ताने उच्चारान जाम दू जुन उने से 87 भारती अभिनेतरी है वह अभिनेतर सत्रूधन सिंग और अभिनेतरी पुनम सिंग की पुत्री है उन्होंने फिलिम दबंग 2010 से फिलिम में प्रदसन किया जिन्हें उन्हें सरो स्रेश्ट प्रदान अभिनेत्री का फिलिम में फियर प्रदसकार मिला वह एक सत्रुदान सिंग जो की बिहार के है जो एक परमुक अभिनेता है एक राजनेता और पुनम सिंग साधी के पहले सिधी सरनेम चंदी रामनी जो की सिंधी की उनकी बेटी है वह दो जुड़वा भायो लव सिंग और कुश सिंग के साथ तीन बच्चे में सबसे छोटी सोनाची सिंग है मुंबई में आर्या विधा मंदिर के अपनी स्कूली सिच्छा पूरी की और स्रीमती नाती बाई दामोदर थ्रेक से महिला विश्व विधाले मुंबई महराष्टे फैशन डिजाइनिंग में इस्तांतर की उत्पादिक प्राप्त किया है सोनाची सिंग ने 2005 में मेरा दिल लेके देखो जैसे इस फिल्म में लिए वस्तव डिजाइन करके एक कम्यूम डिजाइन के रूप में अपने पेश की शुरुवात की और उसके बाद फिर कलेम फैशन की फैशन वीक की 2009 के लम्हे फैशन वीक 2008 में रेप कर भी ली उन्होंने अपनी अभियान की पेश सलमान खान के साथ दबंग से किया था सुनाची सिंग योयो हानी सिंग के साथ एक संगीत वीडियो में दिखाए दी जिसका सिर्शक सूपरेस्टार था 2019 में उन्होंने कमेडी फिलिम टोटल धामाल एक गीत मुंगडा में अभियान किया इसके बाद उन्हें अधित्य राय कपूर संजेदत माधुरिदी चित आलिया भट और अरुट बरुन्ध हवन सहित कलकारों की टुकडी के सनाथ परियर्ड रोमांस फिलिम कंकल कलंक में अभियान किया या फिलिम वेवसाई ग्रूप से आच्छा प्रदसन करने में भी फल रही सनाथी ने फिलिम खंदानी सफाहाना में भी काम किया सनाथी सिंद मीशन मंगल में अगले एस्टार होने जिसमें एक कलकारों की टुकडी है जिसमें अक्षै कुमार बीधा बलन और पासी पन्नु सामिल है वो अजय देगन संजय दत और प्रनीती चोपड़ा के साथ युद ड्रामा फिलिम बोल्ज द प्राइड अफ इंडिया में दिखाई दे रहे हैं उसके बाद वो सलमान खान के साथ दबंग थीरी में अपनी भूमिका को फिर से निभाएंगे जो प्रभु देव का निदेशक होगी नरग फदेही एक मोरकन बीरासत की कंडाई कर्ण की अविनेत्री और माडल है वो हिंदी तेलेंगु मलायम और तामिल भासा की फिल्मों में दिखाई देती है इन्होंने बॉलिवोड फिल्म में रोस में अभियान किया बाद में इन्होंने पुरी जगान की वॉलिवोड फिल्म टेमपर में एक विसेष गित के लिए हस्थाक चलिए इन्होंने भीक्रम भट बर निर्देशित फिल्म मिस्टर एक्स में इमरान हास्मी और गुरमित चोदरी के साथ भी महेश भट दोरा निर्देशित विशेश प्रदाशन किया दिसंबर 2014 को आरांब इन्हों ने पूरी जगांध की टेमपर पर हास्टाक्चर लिये जो तेलंगु सिनेमा में इनके आरांब का प्रतिक थी बाद में इन्होंने बाहु बाले दबिलिंग और कीकटू जैसी फिल्मों में प्रदिशित होने के लिए हास्टाक्चर किये जुन 2014 के आंद में इन्हें एक तेलंगु फिल्म सेर के लिए हास्टाक्चर किये अगास 2014 अंत में नारा फातेही के एक देलिंगू फिल्म लोफार पर हास्ताक्चार किये जो पूरी जगंधार निर्देशित बरुनतेश के सामने नारा फातेही ने आरोपी फिल्म पर हास्ताक्चार किये दिसमबद 2014 में नारा फातेही के बीग वास्ताक्चार किया जो कि इसमें नवे सीजन में एक वाइल्डस कार्ड परवेश थी नारा ने घर के भीता तिन हापते भीता है जब एक की ये बारवे हापता दिवस तिरासी में बदलेख नहीं होगी नारा 2016 में जलक दिखला जा नारा बटला हाउस फिलिम के कालकारों में सामिल हो गई अमर दिपाल सिंग विर्क जनम 11 माई 92 में जिन है उनके मंच नाम ऐसी विर्की से आधिक माना जाता है कि पंजाबी गायक फिलिम अभिनेता और निर्मता है उन्होंने अंग्रेज 2014 में हकम निका जौलदार 2014 में निका और किश्मत 2018 में सिवजीत की भूमी का निभाने के लिए जाना जाता है भूज दे प्राइड आफ इंडिया सची घाटना पर अधारित एक फिलिम है जिसकी कहानी उन्हें से खतर के भारत पाकिस्तान के योद पर वेस्ट है जिसमें अजय देगन तकालिंद भूज एयरपोर्ट के इंचार्ज विजय करनिक के किरदार में है इस योद के दोरान सिकुरेडन लीडर विजय करनिक भूज एयरपोर्ट पर आपनी टीम के साथ मवजुद थे यहां की एर एस्ट्रिप हवाई पटी तबा हो गई थी इसी दोरान पाकिस्तान की तरफ से बारी बंबारी की जा रही थी इस समय एयरवेस पर उनके साथ पचास एयरफोर्ट और साथ डिफ्रेस सिक्रेटी के लोग मौजुद थे विजय करनिक और उनकी टीम ने इलाके की महिलाओ की मदद से हवाई पटी को फिर से तयार किया उन्होंने इलाके की 300 महिलाओ के साथ मिलकर उसके फिर से तयार किया ताकि भारत सेना की जवानों को लेकर जाने वाली फ्लाइट वहां आसानी से लेंडिंग कर सके फिलिम की शुरुआत होती जब पाकिस्तान वायू सेना के चेट बीमान ने भूज दा प्राइड आफ इंडिया में भारतिये फिलिम वायू सेना की हवाई पर्टी पर लागतार बंबरसाए भारी तबाही के भूज एयरपोट ने इंचाज बिजय करने अजय देगन एस्तितीव से जुडने के कोशिस करते हुए दुस्मनों को सामना करते हैं कहानी एक हफ्ते पीछे जाती है और बताया जाता है कि पुर्व पाकिस्तान अब बंगलादेश को पस्मी पाकिस्तान पाक के दमन से निकालने में भारत ने सहायता दी थी जिसे लेका उने से एक दिसंबर में भारत पाकिस्तान युद शीडा पुर्व पाकिस्तान में भारत की एस्तिती को कंजोर करने के लिए पाकिस्तान ने भारत से पस्मी छत्रों पर हामलाद किया वो भूज को अपने कब्जोक में करना चाहिए थे रनिती के तहत भीवहिन भारतिय हवाई अड़े पर बंबारी की गई भूजी और वेश भारतिय वायु सेना के प्रमुख छेत्रों में से एक हैं जहां पाकिस्तान ने भारी तबाही मचाई थी भारतिय वायु सेना को सीमा सुराचा बल से हवाई पटी को बहाल करने के उमिद थी लेकिन वो नहीं हो सकता क्योंकि उसी समय पाकिस्तान ने लंगवेवाल में भी योज छेट दिया था इसी दवरान भूज के माधापूर की तिन से अग्रामी जादतन मैला है ने 72 घंटों के भीतर गति ग्रस्त एयर वेस के मरमत करके देश के रच्चा के लिए कदम बढ़ाने के फैसला किया फिल्म इसी घटना के इदिगिर्दी घुमती है कि कैसे बीजय करनी के उस यूद के महतवपूर भूमिका निवाई है ये फिल्म भूज के एक गाउं की उनकी तिन से जबाज मैला सक्तियों के सिर्दान्त होगी जिन्होंने अपनी जिन्दवी को ताकपर रखकर मातरा ती लोगों ने नामूंकिन सा दिखाये दे रहे थे वे रन्बय में पाकिस्तान की नापाख हरकत के कारण सती ग्रस्त हो गया था आपको बता दे कि इससी असली घटना पर बनी अजय देगन की ये फिलिम ये फिलिम इसी साल 13 अगस्त को रिलीज हुई थी जिसे दर्शकों ने काफी अच्छा रिफ्रांस भी मिला महिला सक्ति के इस जजबे को सलाम करते हुए अजय देगन करते हैं कि भोज़ दा प्राइड आफ इंडिया जिसे 26 दिसंबर रात आठ वज़े गेस्टार गोल्ड पर दिखा जा रहा है फिलिम तीन से महिलाओ के आदिक विश्वानिय सहायक सलाम करती है जो युद के बीच बीच अपने बच्चों को घर में छोटका हवाई मैदान को ठीक करने के जूट गई इन अवरतों ने अपना हिफाज़त को अपनी जान और परिवारों को से भी उपर रखा और यहीं चीज उन्होंने असली हीरो बनती है जब मैंने ये कहानी सुनाई तब से ये मेरे दिल में रह गई है बुच दा प्राइड ओफ इंडिया फिलिम एक कागामी भारतिय हिंदी भासा की एक्शन फिलिम है जो अभी से दुधाया दौर नेदेशिस और निरमीत और लिखीत है इतिहासिक सच्चाई घटनाओ पर अधारित है बुच दा प्राइड ओफ इंडिया मुवी यह फिलिम तीन से गुजराती महिलाओ की कहानी है जिन्हों ने बंगलादेश और पाकिस्तान यूद के दौरान भारतिय वायु सेना की साहायत की उनेश मास 2009 को भारत पाकिस्तान के यूद की सच्ची घटनाओ पर भुशन कुमार्ग ने फिलिम की घोषना की फिलिम ने उनेश से 71 के भारत पाकिस्तान की यूद की घटनाद दर्सक गया है जहां गुजरात के भुशने तीन से इस्थानिय महिलाओ ने नस्ठ हुए एरवेस के पुन्य निर्मान के मदद की अजय ने बीजय करनिक को चरित्री किया और वह भी भुमिका के लिए एक मात्र विकल्व थे अने कलकारों में संजय दत, सोनाची सिंग, एमी वीर की और राना दागुबाटी सामिल थे फिल्म विर्क की दूसरी हिंदी फिल्म है, दचिन की आविनेत्री प्रतीमा सुभास ने बाद में इस फिल्म से जूट कर बॉलिवुड में कदम रखा प्रनीती चोपडा को फिल्म में जासुसी का किरदार निभाने के लिए साइन किया गया था लेकिन फिल्म की सुटिंग की तारीखों के कारण उनकी दूसरी फिल्म का साइन के साथ क्लेस होने का कारण उन्होंने नौम्बा दौद्यार ने फिल्म से बाहर होने के विकल्प चुना जन्वारी 2020 में नेरा फतेही को चोपडा के प्रती स्थापना के रूप में चुना गया बाद में जन्वारी में दागुबाटी ने स्वास्ते मुद्धों के हवाला देते हुए फिल्म से बाहर कर दिया और उनकी जगा सरत केलकर ने ले ली संजयदात ने 25 जून 2019 को हैदराबाद ने फिल्म की सुटिंग सुरू की फिर उन्होंने और अजयदेगन सहित अन्य कलाकारों ने फिल्म के अगले भाग वो सुरू करने के लिए भोपाल इंदर लखनाव और मुंबाई कलकाता की यात दिसंबर 2019 के अंत में अच्छा में फिल्म आया गया था भूल द प्राइड ऑफ इंडिया एक परियाड वार ड्रामा वॉलिवूड फिल्म है जिसमें अजयदेगन संजयद सुनाची सिन नेराफ होते ही और एमी विर्क अहम कीरदार को निभाया है फिल्म को अभिशेक दुधाया निर्देशा कर रहे थे और भूसन कुमार तथा साथ हिजाद गिन्नी खनुजा कृष्णा कुमार वजीर सिन और खुद अभिशेक दुधाया फिल्म को प्रियोश किया था पहले यह फिल्म 14 अगस 2020 को बड़े परदे पर रिलीज होने वाली थी लेकिन इसे पोस्ट फोन कर दिया गया था जिसके बाद इस फिल्म के रिलीज नई डेट 13 अगस 2021 को बनाया गया था देशबर में हमारी के चलते फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने के फैसला कर दिया था बुज द प्राइड ओफ इंडिया सची घटना पर आधारित एक फिल्म है जिसकी कहानी हुने से 71 के भारत पाकिस्तान के युद के युद पर वेस्ट है जिसमें अजय देगन ततकालिन भुज एयर पोर्ट में इन चार्ज बिजय करनी से किरदार में आहम इस युद के दो बुज द प्राइड ओफ इंडिया सची घटना पर आधारित एक फिल्म है जिसकी कहानी हुने से 71 के भारत पाकिस्तान के युद पर वेस्ट है जिसमें अजय देगन ततकालिन भुज एयर पोर्ट के इन चार्ज बिजय करनी के किरदार में हैं इस युद के दोरान इस साथ मौझूद थे जहां एक एयर एस्ट्रीक हवाई पटी हवाई पटी तवाह हो गई थी इस दोरान पाकिस्तान की टरफ से बारी बारी बंबारी की जा रहा था इसी समय एयर एयर वेस पर इनके साथ पचास एयरफोर्ट और साट डिस्फ्रेक्ट सीक्रोटी को साट डिस्फ्रेक्ट सीक्रोटी लोग मौजुद थे विजय करनिक और उनकी टीम ने इलाके की महिलाओं की मदद से हवाई पर्टीस को फिर से तैयार किया उन्होंने इलाके की 300 महिलाओं के साथ मिलकर उसे फिर से तैयार किया ताकि भारत की सेनक के जवानों को लेकर जाने वाली फ्लाइट यहां आसानी से लेंड कर सके कहानी फिलिम की शुरुआत होती है आठ दिसम्ब उने से 11 से जब पकिस्तान वायू सेनको जेट बिमान ने भुज ने भारत वायू सेनकी हवाई पट्टी पर लागतार बंबर्शाय भारी लवाई के बीच भुज एयरपोर्ट के इंचाज बीजय करनिक अज्जय देगन स्थापित ने जूजने के कोशिस करते हुए दुश्मनों को सामना करते है कहानी एक हथे पीछे जाती है और बताया जाता है कि पूर्वी पाकिस्तान अब बंगला देश को पच्मी पाकिस्तान के दमन से निकलने में भारत ने सहायता दी थी जिसे लेकर उने से कहता दिसंबर में भारत पाकिस्तान युद छीड़ा पूर्वी पाकिस्तान में भारत की इस्थीती कंजोर करने के लिए पाकिस्तान ने भारत के पच्मी छत्रों पर हमला किया जो हमला किया वो भूज को अपने कबजों में करना चाते है रनिती के तहत बीवीन भारतिय हवाई अड़े पर बांबारी की गई भुज एयरवेस भारतिय वायु सेना के प्रमुक छेत्र में से एक था जहां पाकिस्तान ने भारी तबाई मचाई है भारतिय वायु सेना को सीमा सुराचा बलक से हवाई पटी को वहल करने की उम्मिद थी लेकिन वो नहीं हो सकता क्योंकि उसकी समय पाकिस्तान ने लेंगवे वाला में भी यूद के छेड़ दिया था इस दोरान भुज के माधपूर की तिन से ग्रामियों ने ज्यादतर मैलाए और मैलाए ने बहत्ता घंटे के भीतर चातिक ग्रस्त एयर वेस की सम्मानत करते देश की रच्छा के लिए मदद बढ़ाने के फैसला किया फिल्म इसी घटना के इदगीर्दी घुमती है कैसे बिजय करनी ने उस यूद के बहत पुर्ण भूमिका निभाई है फिल्म में डेर खामिया है जो इसे देखना आपके लिए हर मिनट के साथ मुश्किल करती है कहानी के बारे में बात करें तो फिल्म की शुरुआत में दिये डिस्क्लेमर में साफ कर दिया गया है कि यह फिल्म क्लापनिक है और इसका सच्चाई से कोई वास्ता नहीं है आगे क्या है इस फिल्म में जाने हमारे रिविव में सौतंत्र दिवस के मौके पर बॉलीवूड हर साल से बढ़कर एक फिल्म रिलीज करता है जिसका इंतजाग दर्सकों बेसबरी से होता है इसी साल सौतंत्र दिवस के मौके पर रिलीज हुई इसी साल सौतंत्र दिवस के मौके पर रिलीज हुई भूज दा प्राइड आफ इंडिया आपके पहले ही भूज के बारे में आपको बताऊं क्या कहा है या सुचने के लिए अपने दिमाग पर बहुत जोर डालना पड़ा है तक्रीबन दो घंटे की इसी फिलिम के देखने के बाद मुझे लग रहा है कि मेरे साथ बहुत बड़ा मजाक हुआ है सच कहूं तो ये फिलिम किसी मजाक से भी कम नहीं है फिलिम की कहानी उनेश से 71 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच योद की है इस दवरान पाकिस्तानी सेनिक ने भूज के एरवेस पर जोड़दार हामला किया था जिसके बाद वहाँ पास के गाओं माधार पर मेराने वाले 300 मैलाओं ने अपनी जिन्दगी को दाव पर लगा कर इंडिया और एरफोर्स के रनवे की रास्तर रातो रात मरमत कर डाली का कि वहाँ बारतिय सैनिक उनकी मदद के लिए पहुंच से स्वाटरन लीडर विजय करनी आजय देगन ने रनवे पट्टी को रिपेयर करने के लिए उन इस्थानियों इस्थानियों लोग को प्रेरित किया था यहां फिलिम संकट की बड़ी में देश की नागरी को और इंडिया आडरम फोर्स के सहयों की याद दिलाती है रिवीव साल उने से एकातर में इंडिया पाकिस्तान यूद से बंगला देश की आजयादी की कहानी परिमान था चुकि भारत ने वेश्ट पाकिस्तान जो अब पाकिस्तान है वे पाकिस्तान है आत्याचारों के बाद उसके अलग होने के अलग होने में इस्थ पाकिस्तान और बंगला देश की मदद की बखौलया है पाकिस्तान भारत के वेटर्स रिजन पर इसलिए हामला करता है ताकि इसके बाद वो भारत से सवदा कर सके और बदले में इस पाकिस्तान हासिल कर सके इसी एस्ट्रेजी के तहत कई इंडियन एयरवेस पर भंबारी की गई भूज एयरपोर्ट इंडियन एयरपोर्ट फोर्स जब से महत अपुन ठीकाने में एक साथ जिसे काफी नुकसान पहुचाया गया था 8 दिसंबर की राद पाकिस्तान एयरफोर्स की फाइटर्स जेटर्स के ने करीब 14 से अधिक नापाम बंभूज के इंडियन एयरवेस के रनवे पर गिरा है इसकी वज़ा से रनवे इस तरह वरवाद हुआ कि वहाँ से एयरकास्ट की लेंडिंग और टेक आफ मुश्किल हो चुका था इसलिए बॉर्डर सिक्रेटिक फोर्स को भी वहां तक पहुचाने में काफी वक्त लागा था और उस वक्त इंडियन एयरफोर्स वक्त और रनवे पर काम करने के लिए मज़ूरों के कमी से जूज रही है इस मुश्किल घड़ी में माधार के तीन से आमनागरी को ने देश के जवावों के लिए मदद का हाथ उढ़ाया जिन में से आधिकांद महिलाये थी देश को दुश्मनों के साथ में जान से बचाने के लिए बहतर घंटे के अंदर सबने मिलकर एयरवेस के रनवे को रिपेर कर डाला डिरेक्टर अभिषेक दुधाया की फिलिम भोज दे प्राइड आफ इंडिया यहीं इन्हीं यूद की बाहतरी की साधारन कहानी है जो कहीं जानी जरूरी है अजय देगन ने इस कहानी को जिस दिलेरी के साथ पेश किया है वो संदार है भोज मेकर्स ने पहले ही डिस्क्लेमर में यह साथ कर दिया है कि फिलिम की कहानी सची घाटनाओ पर प्रेरित है लेकिन कलापनिक है यानि यह बताता है कि इतिहास की इस कहानी को दोराने के लिए नाटे की अप्रोच का भी इस्तेमाल किया गया है फिलिम कई बार कहानी की बारिकियों से दूर होती है दूर होती नजर आती है फिलिम की कहानी मिल्टरी अप्रेशन के साथ इमोशन वजन दिया गया है रन्वे रिपेर के बाद तेज आवाज से भजन गाया जा रहा है रोल बजाये जा रहे है जो की एक गुप्त अप्रेशन है और यह अलग हमले को बुलावा देता है पस्तों में कहानी कुछ ऐसी थी की भूज की मिलाए हरे रंग के कपडों में जाती है और सरीरी के उपर गोवर की स्ट्रिप लगाती है ताकि दुश्मनों की नजर से खुद को बचाया जा सके वहां तो ड्रामे नजर अंदाज किया जा सकता है लेकिन इस तरह की कहानी के तरक को ताक परक रखना डाइजेस्ट नहीं होती कहानी को थोड़ी और साउधानी की साथ लिखी जानी चाहिए फास्ट हाप धेर सारे कैमियो केरकस और बेमो के बहादुरी के भासन के काफी बिखरा सा लगता है भूज एयर वेस पर अटेक को अल्टा पुल्टा दिखाया गया है हाला कि फिल्म सेकेंड हाप में अपने रियल लोकेशन पर आती है जिस पर यह कहानी बनी है हाला कि कहानी आपको थाम कर रखती है भी हाटो पोस्ट और देश की सुरच्छा में लोगों एक से भी सैनिकों को लेकर ट्रॉक को सहारे प्लेन को लेंड कराते हैं सभी सीन एक्षन गेम संदार में असमान में फाइटर प्लेन के बीच की जंग भी को आपको बांद कर रखती है साउंड और बीजू अल बिग स्क्रीन के हिसाब से हैं बी एफ एक्स बीकुल साधारन है वहें साउंड आपको रन भूमी तक ले जाने के लिए काफी है अजय देगन के सले मोशन के लिए सक्ट है जो और वो अपने केरेक्टर में पूरी तरह से ढ़ले नजर आ रहे हैं अजय दा सुनाची सिन सदर केलकर नोरा फतेही और एमी विरकी ने अपने किरदार को बहुभी निवाया है नवीजी नवनी परिहार भी इंद्रा गांधी के केमियो के रोल पर जच रही है भोज फिलिम रिव्यू अजय देगन स्टार्ज भोज दप्राइड अफ इंडिया उन्हें से कतर के भारत पाकिस्तान के यूद पर बनाई गई है लेकिन तड़कते भड़कते डायलोग उथले किरदारों और यूद के महल वालों ओवर्डोज ने मजा किरकिरा कर दिया है अजय देगन अभिनिति अभिशेक दुधाया की फिलिम बोज दप्राइड अफ इंडिया सोतरंत दिवास से पहले रिलीज हुई है यह फिलिम उने से एक हातर के भारत पाकिस्तान के युद्गे दवरान एक पिरियाड वार ड्रामा है भारतमान के दिजनी हार्ट स्टार पर इस ट्रीन फिलिम भारतिय वायु सेना की यात्रा के एक कलापना पुर्ण कर्थन है सोडरन लीडर विजय करनिक अजय देगन भुजद प्राइड मुवी भुज हावाई अड़े के ततकालिन परिवारी थे जिन्होंने अपनी टीम के साथ और मधापार के एस्थानिय गाओं की तीन से महिलाओं की मधा से पाकिस्थानी सेना बार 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 बंबारिक से नस्ट हुए आई एएफ बेस का पुर्ण निर्मान किया था साथान लीडर बीजायर ने दुस्वन को सैनिको को भारतिय छेत्रा पर कपजा करने के से रोकने की कोशिश कर रही है सेना तक पहुँचने में महतपुन बेंक आप में मदद की थी यह घटना अपने आप में सीनेमा के लिए एक संदार पहलू है कि कैसे नागिको की विर्ता से सवतंत्रा के बाद से दो पडोसी देशों के बीच चल रहा है एक छेत्रिय यूद के महतवपुन जमिन खोने से बचाने में भारतिय सेना की मदद की हाला कि कागज पर सुनने में यह कहाली जितनी अकर्ष लगती है फिल्म काफी हद तर लखटती है नजर आती है और वैसी आमिट शाप नहीं छोड़ पाती है जैसी कि उसके अफेच की जा रही थी कहानी जिस तरह से आगे बढ़ती है वह वास्तविक्ता से बिलकुल अलग है और गाने वा डांस सीन का अनौस्यक रूप से आना फिल्म के मूड को खबर कर देता है जहां प्रियड में और यूद नाटक आजकल आयर्थवादी अंदाज लेते जा रहा है वही वुच्द प्राइड अफ इंडिया इसे थोड़ी दूर है मुक्य कलकारों के अलावा बड़े कलकारों की टीम बिन तयारी के काम करती महशूस होती है प्रभावित ढंग से एक यूद की कहानी जीवित है जीवित नहीं होती कहानी कहने के सौली अत्यधी नाटे किया है जिसमें मैलाई यूद के बीच में तूटे हुए रन्वे की महरामत करते समय बक्ती गीतों की और चली जाती है एक या एक सेनी को कई दुस्मनों को मार डालता है यह फिलिम बुल्द प्राइड अफ इंडिया में इंडिया फिलिम वी एफ एक्स और एनिमेशन का काम पास करने योग है और अजय देगन संजय दत और एक हद तक सरद केलकर को भी अपनी वरीता दिखाने के लिए पर्याक्टचन मिलते हैं पर अगर आप एक नए सोतंत्र दिवस मनरोंजक की तलास है तो विकेंड का माजा लेने के लिए या फिलिम देख सकते हैं बीते साल करोना संक्रामन से पहले रिलिस हुई फिलिम तनाजीर दा अनसंग वारियर्स जिस एक चीज के लिए वर्षो वर्षो वर्ष मिशाल के तोर पर याद की जाएगी या वह है एस वह इस विजूल इफेक्स इन्हें बनने के बनने वाली कमपनी अजादेगन की कहीं एन हावाई बी एफेक्स वाला इसी कमपनी ने फिलिम भोज द प्राइड अफ इंडिया के विजूल इफेक्स भी तयार किये फर्क बस फिलिम के निर्देशक का है तीवी पर हजारो एपीशोड बना चुके मुकेश दुदेया उर्फ अभिशेक दुदेया ने अपनी डेवी फिलिम में जो किया है उसके लिए अजय देगन के फैंस उन्हें अर्षे तक माफ नहीं करेगा करेंगे देश भक्ती दिलेरी और धर्ती का दम दिखाने वाली अच्छी खास गानी का उन्होंने चार-चार पटक लेखकों के चलते पूरा गुंडा गोवर कर दिया है कम लोगों को ही पता होगा कि भोज की जिस हवाई पट्टी को रातो रात बना कर भारती वायो सेना की भीमान वहां उतारने के लिए भोज एयरपोर्ट के इंचाज सोडरन लीडर वीजय करनिक ने आसपास के गाउं की महिलाओं की मदद ली थी उसे पूरा गोवर से लिपत गया था ताकि पगिस्तानी बीमानों को आसानी से नजर ना आए सके हाला की फिल्म में ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया है और शुरू में इस बात की जिक्र भी है की फिल्म एति हासी घटनाओं पर वास्तविक चरितरन नहीं है फिल्म भूज द प्राइड आफ इंडिया से अजय देगन्स के फैंस को काफी उमीद रही है पिछले साल सोतंत्र दिवस पर रिलीज होने के लिए तयार हो रही फिल्म साल भरबाद उसी मौके पर रिलीज हो रिलीज हो रिलीज तो हुई लेकिन इस बीच इस बीच इसके नामक से आयो डिन उडाव चुका है बड़ी फिल्म के बड़ी फिल्म को सीधे ओटीटी पर रिलीज करने के डिजनी डिजनी प्लान हाट स्टार के पिछने पिछले साल घोसित अक्राशम फास्ट देफास्ट शो का होम डिलेवरी की पहले सीरीज की गई थी इस सीरीज की अधिकत्रम फिल्मों का सर्म ऐसी ही रहा सिवाए लूटकेस के और वीग बूल के सीरीज की दूसरी फिल्मों साड़क टू और भूज दा प्राइड आफ इंडिया में संजय दत दिखे और दोनों फिल्म में उसाद से भी खराब फिल्में रही फिल्म भूज द प्राइड आफ इंडिया को कुछ देर रच्छ मंत्री राजनात सिंग ने वी देखा और अजयर देगन को वविश्य के लिए सुबकामनाय दी फिल्म का वर्तमान सायद उनकी भी अच्छा नहीं लगा फिल्म भूज द प्राइड आफ इंडिया अच्छी है भी अच्छी है भी नहीं है नहीं एक तो किसी फिल्म की कहानी जब जब इसे हीरो को सुनानी पड़े तो पाठक कथा की कंजोरिया का परदा फास वहीं हो जाता है फिल्म के निर्देशक सुरू से 40 मिनिट तक तो समझ नहीं पाते की फिल्म को किस कौरट बिठाना है और इस चकर में जूला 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 फिल्म के साथ ने इस चकर में जूल जूलती फिल्म हाथ से निकल जाती है बोज की हवाई पटी से जिस मुल काथनक पर फिल्म बनती है वह फिल्म के आखरी 40 मिनिट में है और उसके बाद भी फिल्म बहुत बचकानी लगती है फिल्म सेर्श सोर सार की तरह यहां भी दिकात वहीं है कि निर्मताओ के देश भक्ती के तड़कते से फिल्म बेचनी है लेकिन देश भक्ती के तड़के माशाले हर बार एक जैसी नहीं हो सकते फिल्म बोज दा प्राइड अफ इंडिया देखने के बाद तो सोर सा भी बहतर फिल्म लगने लगी है अजय देगन ने फिल्म बोज दा प्राइड अफ इंडिया आपने पहले साट से ही खरावी वी एफ एक्स के चलते पकड़े खोदेती है फिल्म अभियान के लिहाजे से अच्छी अच्छी नहीं है नोरा फदेई का पूरा ट्रेक खोद देखकर यू लगता है कि टी स्रीज ने फिल्म में पैसे श्रिफ इसी हिस्से के लिए लगाया है वो आइटम नंबर के लिए ठीक है एक्टिंग उसके बस की बात अभी नहीं है वहीं हाल प्रनीता सुभास का है मराथी हीरो के पंजाबी गाले में दिखे प्रनीता फिर क्लाइमेक्स में रोल चलाती दिखती है इंदर कुछ फिल्मों से आजय की पत्नियों बनने वाली नाइका का फूटेज हिंदी सिनिमा में लगतार कम हो जा रहा है ये एक सोध काम भी से हो सकता है हाँ सुनाची सिन ने फिल्म में अच्छा काम किया है गुजराती बाला की बाहुदरी दिखाने में भले उन्होंने नकामी तेदुआओ पर्दे पर मारा हो लेकिन उन्होंने उनके हाव भाव तारिफ के काबिल है जैसे कलाकारों ने फिल्म की फिल्डिंग फिल्म की फिल्म की फिल्डिंग ठीक से जान तो लेकिन असली पीच ही रही कमजोर निकली फिल्म की फिल्म की एमी विप एर फोर्स फाइलट गेतर पर काम किया है फिल्म पाठक कथा अभियान निर्देशक तकनिक पस्व के अलावा अपने संगीत में भी मत खाती है एक तो उने से एकहतर में माराथी नायक पर पंजाबी गाना फिल्मा कर ही इसके निर्देशक ने अपने पैरों पर कुलहाडिया मार ली है बाकी रही सह कर पूरी कर दी है क्लाइमर्स में बजने वाले इसे बेहद बाचकाने के कोशिस हुआ यहां हकीकत के गाने पर चले फिदा जाने ओ तना साथियों की नकलिक करने की लेकिन खैफिया आजमी बनने के लिए असल की सायरी पर जिन्दा रहा होता है वहां गाओं की मैलाओं के सामने सुनाई गई साबित कभी ता अच्छी है फिल्म को कुल मिला कर जो एक स्टार मिलता है वहां है इसके हीरो अजय देगन की बहुदरी के लिए अपने बेहतरिन दोर में उन्होंने सिर्फ देशभक्ती फिल्म के नाम पर ये फिल्म करने की हिम्मत दुटा ली अपने हिस्से का काम भी उन्होंने बहुत बढ़िया किया है लेकिन दो घंटे से भी कम की ये फिल्म देखना किसी चुनाउती से कम नहीं है अजय देगन की भूज दा प्राइड ओफ इंडिया फैंस के लिए सुवर एस्टार की तरफ से सोतंत्रा दिवस की दावत है यहीं आप फिल्म देखने के इच्चुक है तो यहां केवल आपके लिए तैयार की गई मल्टी एस्टार फिल्म के बारे में यह हर संभाव जनकारी है बुज दा प्राइड ओफ इंडिया अजय देगन की बुज प्राइड ओफ इंडिया फिल्म सोतंतर दिवस के वीकेंड पर रिलीज हो रही थी यहां फिल्म भारतिय एक्ता की मैला को प्रदोशित करेगी यह फिल्म उन्हें से 71 के भारत पाकिस्तान के यूद के दोरान किस तरह हमें जित मिली पर उस बात करेगी उस लडाई ने भूज में भारतिय वायू सेना की हवाई पटी नस्ट हो गई थी इसके बाद गुजरात की तीन से स्थानिय मैलाओ ने AIF सोडरन लीडर विजय करनिक ने नेतित्रक्यों में एरवेस ने पूर्णी मान के लिए दिन प्रती दिन विर्था पूर्वग काम किया यह फिलिम 13 अगस को डिजनी फ्लस्ट में रिलीज होता है अभिनेता दुधाया अभिनेता दुधाया अभिशक दुधाया दरा निर्दे सीथ भूजद प्राइड आफ इंडिया में संजयदत सुनाची सिन एमी वीर की नेराफतेई सरद केलकर परमगोमिकाओ में रहे हैं उन्हेसे साल उन्हेसे एक हतर में भारत और पाकिस्तान के बिच हुई लडाई इंडिया पाकिस्तान उन्हेसे एक हतरवार को 50 साल पूरे हो रहे हैं इस लडाई के दवरान भूज की महिलाओ के कब जजबे को सलाम करने और इंडिया एयर फोर्स की संता को दरसाने के लिए आजय देगन एस्टार फिलिम भूज दा प्राइड ऑफ इंडिया वर्ल्ड टेली वर्ल्ड टेली वीजन प्रेमियर के लिए विल्कुल तयार किया है OTT के बाद यह OTT के बाद अब यह फिलिम टीवी पर दिखाई जाने वाली है 24 दिसंबर रात आठ बजे एस्टार गोल्ड पर फिलिम भूज दा प्राइड ऑफ इंडिया को दिखाए जाता है यह फिलिम भूज के एक गाउं की उन तीन से जवाज महिला सक्तियों के स्रिंद जाली होगी जिन्होंने आपनी जिन्दगी को ताक पर रखता है मातरा तीन दिने के तीन दिनों में इंडिया एर फोर्स का रणवे तयार कर डाला था जो कई लोगों के नामुम्किन सा दिखता दिखाई दे रहा था ये रणवे पाकिस्तान की नापाग हरकत के कारण चति ग्रस्थ हो गया था आपको बता दें कि इस असली घतना पर बनी अजय देगन की ये फिलिम इसी साल 13 अगस्ट को रिलीज हुई थी जिसे दर्शकों को काफी अच्छा रिप्रेंस भी मिला है अजय देगन ने किया मैलाओ को जज़बे को सलाम मैलाओ को सक्ति के इसे ज़़बे को सलाम करते हुए अजय देगन कहते हैं वोस्ट अप्राइड अफ इंडिया जिसे 26 दिसंबर रात 8 बजे अस्टार गोल्ड पर दिखाया जाता है ये फिलिम उन तिन से मैलाओ अदिर्टयाओ और अर्शिव अस्थानिय साहाय को सलाम करती है जो यूद के बीच बीच अपनों बच्चे को घरों में छोड़ कर हवाई मैदान को ठीक करने के जूट गई इन अवरतों ने वतन के हिफाज़त को अपनी जान को जान और परिवारों से भी उपर रखा और यहीं चीज है असली हीरो बनती है जब मैंने ही कहानी सुनी तब से ये मेरे दिल में रह गई है देश भक्ति को कई किरदार निभा चुके हैं अजय जेगन कहते हैं कि मैं बहुत सुभागय साली हूं कि मुझे अपने केरिया के सुरुवात दोर से ही देश भक्ति के किरदार को जीने का मौका मिला है शुक्र गुर्जर हूं कि स्री राज संतोसी की और से मुझे भागत सिंग जैसे देश भक्त का केदार करने का मौका मिला है तनाजी अनसंगन वार्शियल के जरिये मैंने आपनी सवी फिलिम दर्ज की और फिलिम भोज दा प्राइड अफ इंडिया आपने विक कमांडर बीमन करनी की कहानी निभार कर मुझे गरो महसूस हो रहा है कानाजी जैसे सुर्वीर योद्यक और विजय करनी जैसे वीर सपुत्रों का केरदार कर अजय देगन कहते है कि आगे भी हम ऐसे कई वीर जवानों को प्राक्रिम योद कहानियों की फिलिम परदे पर जीते रहेंगे और विजय देगन का जनांदू अप्रेल उने से 79 को भारतिय हिंदी फिलिम उधोग बॉलीवूट के एक जाने माने अभिनेता निर्माता और निर्देशा खें उन्होंने अपना फिलिम सफर वर्ष उने से एकानमे में फिलिम फूल और काटे से सुरू किया था उने से 99 में उन्होंने महेश भर्ष निर्देशिद फिलिम जख्म और दूजर दू में राजकुमार संतोसी दर निर्देशिद दा लेड़ अभागर सिंग के लिए सरवस्ट्रेश्ट अभिनेता का राष्टिय फिलिम पुरसकार प्राप्त कर चुके हैं अजय देगन का जनम 2 अप्रेल उने से 79 को दिल्ली में हुआ था वह मूल रूप से पंजाब आते हैं उनके पीता बीरु देगन की हिंदी फिल्मों के एस्टांटमेंट में अजय देगन की मा वीन्य देगन की कुछ फिल्मों का निर्मान किया था अजय ने एस्तांतर की पढ़ाई मुंबई से मीठी कलेज से पूरी की 24 फरवरी उने से 99 को अजय ने अभिनेत्री काजल संगर साथ फेर लिए पहली बार अजय और काजल की जोड़ी उने से 95 में प्रदिशित फिल्म हलचल में नजर आई थी उनके दो बच्चे नैसा जिसका जनम 20 अप्रेल 2003 को हुआ था और यूग जिसका जनम देरा सितम बाद 2010 को हुआ था इन्होंने फिल्म में अपने केरियर के सुरुवात उने से 91 में शुरू की थी अपने इस शुरुवात से पहले ही इन्होंने अपने जनम नाम 20 साल के स्थान पर अपने स्टेज नाम अजय से बदल लिया क्योंकि उनके अविनेता के रूप में लंच होने से पहले ही उसी समय कई अन्य अविनेता भी 20 साल नाम से लंच हो रहे थे इसमें मनोज कुमार के पुत्र भी सामिल थे इन्होंने अपने फिल्म केरियर की शुरुवात फूल और काटे से की जिसके कारण इन्हेंने सरवस्ट्रेश्ट शुरुवात है तो फिल्म फेर पुरसकार भी मिला इस फिल्म में इनके साथ मद्धू ने काम किया था इसके बाद इनकी आगली फिल्म जीगरुने से बानवे थी जिसमें इन्होंने करिश्मा कपूर के साथ अभियान किया था यह फिल्म दिवाली के हब्द सत्ता हांत में रिलीज हुई और उस बर्स की सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीबोर्ट फिलिम बनी थी इस फिलिम ने काफी अच्छा दर्शकों को रोमांटिक ये दिखाई दी थी वो इद प्राइड आफ इंडिया मुवी के अभिनेता संजयदाद संजयदाद का जनम 29 जुलाई उने से उन्चास एक भारतिय अभिनेता और फिलिम निर्माता है जिन्होंने हिंदी फिलिम हिंदी सिनेमा में उनके काम के लिए जाना जाता है वो थोड़े बहुत राजनीती से भी जुड़े हुए है संजयदाद प्रदिस फिलिम कालाकार एवन राजनीतीग्य सुनिल दत एवन अभिनेत्री निर्गिस्त के पुत्र है उन्होंने हिंदी फिल्मों में सन उन्हें से एक आशी में काम करना अरंभ किया है उसके बाद उन्होंने कई प्रदिशिद हिंदी फिल्मों में अवियान किया उन्होंने फिल्मों में प्रेमी हस्या जैसी अवियान भी किये हैं अप्राधी ठाग और पुलिस अधिकारी का अवियान किया अभियान किया जिसके लिए अपने प्रसांस को और फिलिम समलोच को अभूत पुरुआ प्रसान प्राप्त की संजय दत अब्रेल उने से तीरांडे में अतंगवादियों की सहायता करने नौ मीनी संजय दत के जरा 29 जुलाई उने से उन्चास को वलिबूर सी तारे सुनिल दत और नर्गिस के घर हुआ उसकी दो बहनों है प्रिया दत और नामरत दत उनकी सिच्छा सक्षाली के पास लंस्रे स्कूल सानवर में हुआ उनकी मा का उनकी मा का मैं 1981 में उनकी प्रदान फिलिम प्रथम प्रदाशन से तीन दिन पहले निदन हो गय उन्होंने फिलिम में उनके विवहिन अभियान सहित उनके विवादित कारयो मादक प्रदाशों के लिए सेवन आदि के लिए जाना जाता है उन्होंने उन्हें से विरासी में आवाद मादक प्रदाशन रखने के आरोप में चार मह की करावस की सजा हुई थी अलावत से निकलने के बाद उन्होंने दूबर संजुक्त राज्या अमेरिका में व्यक्तित किये उनका अमेरिका में आदिकत्र समय से टेकसास रेहाब किलनिक टेकसास पूर्मस किलनिक में गुजारा उसके बाद उन्होंने पुन भारत में आकर अपने केरियर की और ध्यान दिया संजयदत ने उन्हें से 87 में रच्छा सर्मा के साथ ब्यवा किया सर्मा की ब्रेंट्यूमर मस्तिक की गाठ के कारण 2016 में मिर्तु हो गई इस दंपित के घर में उन्हें 88 में एक लड़की ने जनम लिया जिसका नाम तिर्सल तिर्सला है और वो दत की पत्नी की मिर्तु और उनकी हिरासत के बाद वो अपने नाना नानी के साथ संज्यूक्त राज्या अमेरिका में राती है संज्यदत का दूसरा विवा माडल रिया पिपली के साथ उन्हें 88 में हुआ 2004 में उनका ठालाग हो गई संज्यदत ने दो वर्स डेटिंग करने के बाद 2008 में गोवाक में एक नीजी दावत ने मन्याता जन्म का नाम दिलनवाज सेक्स के साथ विवा किया एकश अक्टुबाग 2010 को दो जोड़ो बच्चे के साथ जन्मे लड़का नाम सराहना और लड़की की नाब इकरा रखा था एक बार कलकार के रूप में उन्हें अपने पीता दारा निर्मित फिल्म रेश्मा और सेर में उन्हे से 72 में प्राधान किया इस फिल्म में वो एक कावाली गायक के रूप में दिखाए दिये संजय दत ने उन्हें 41 में फिल्म रंकी से बॉली पूल में प्रदान किया, उन्हें 32 में सरवदी कमाई वाली फिल्म बीध खाता से फिल्म सितारे बने 1984 में उनकी फिल्म जान की बाजी प्रदसित हुई इसके अलावा संजाईदत ने कई सफल फिल्मों में से जैसे मैं आवारा हूँ उने से 83 जीवा उने से 86 मेरा हौँ उने से 86 इननाम10 हाजाँ ताकत्वर उन्हें से नमासी ने भी अभ्यान किया है वर्ष 2086 में वर्ष 2086 में फिलिम नाम से उन्हों ने समालोच को से भी प्रसान प्राप्त किया कि और कि उनकी कपूर के सांद विकी कपूर के रुप में अपनी समवेदन सिल आगरमन भूमिका के लिए प्राप्त अजित की उन्हेंने महसबाट की फिलिम कबजा कबजा 1988 में जेपी दथ की फिलिम हातियार 1989 के लिए समलोच को के प्रसान स्प्राप्त की बर्ष 99 का उनके लिए वापस का दोर रहा उसकी उसी बर्ष उनकी फिलिम वास्ताव के लिए उन्होंने पहला फिलिम फेर प्रसकार मिला उनकी सबसे सफल फिलिम लगे रहो मुन्ना भाई 2006 में उत्रादो में प्रदिशित हुई इस फिलिम के लिए उनके मुन्ना भाई के अभियान के लिए विभीन प्रसकारों की सहित विभीन प्रसकारों सहित भारत के दतकालिन पर्धान मंत्री डाक्र मनमोवन सिंग के दी प्रसकार मिला संजेदत और IPL टीम के मालिक उधावमी राजपुंद्र के साथ में 16 जन्वरी 2012 को भारत की प्रथम प्रिवेश्वर संगठित युग आम समारिक कला सुपर हीट फाइट फाइट लिग की स्तापना की बुम्बाई में उने से 93 में स्रिंकला के प्रिद बंबी स्वर्ट हुए संजेदत बॉलिवूड के उन लोगों उन कुछ लोगों में से एक थे जिस जिन पर अप्रेल उने से 93 में बंबी स्वर्ट में सामिल होने से अपरोध लगा उन्होंने टाडा नियमों के अनुसार गिरवतार किया गया दत संजेदत के भारतिय उच्छ नैले से अक्टूबा उने से 94 में जामानत मिला मिल गई लेकिन दिसमब उने से 94 में उन्हे पुन गिरवतार कर लिया गया अप्रेल उन्हे से 17 में उन्हे पुन जामानत में युक्ट कर दिया गया यह मामला 2006 में नैले में आया और संजेदत को रिली सिद्धी की जो मुंबाई बंभी शोट के दोसी पाये गये थे पाये गये के साथ अबुसलेम से अपने घर पर हत्यारों को रखने के दोसी पाया गया था यह दवा की गई की हत्यार अतंगबादियों से जुड़े हत्यारों के बड़ी खेप के हिस्सा थे 2006-2007 के दोरान संजय दतको साथ मह अर्थ रोड जेल्ग और अपराधों के लिए तीन और अश्रों पर पुने जेल्ग में जाना पड़ा सुनाक्षे सिना हिंदुस्ताने उच्चारान जान दू जुन उने से 87 भारती अभिनेत्री है वह अभिनेत्र सत्रुधन सिंग और अभिनेत्री पुनम सिंग की पुत्री है उन्होंने फिल्म दबंक 2010 से फिल्म में प्रदसन किया जिन है उन्हें सरो स्रेश्च प्रदान अभिनेत्री निदे फिल्मतिं में फ्यर प्रोयसकार मिला वह एक सत्तुदाण सिंग जो कि बिहार के है जो एक परमुक अभिनेता है एक राजनेता और पुनम सिंग साधी के पहले सिधी सरनेम चंदीरामनी जोकी सिंधी की उनकी बेटी है वह दो जुड़वा भायो लव सिंग और कुछ सिंग के साथ तीन बच्चे में जब से छोटी सोनाची सिंग है मुंबई में आर्या विदा मंदिर के अपनी स्कूली सिच्छा पूरी की और स्रीमती नाथी बाई दामोदर थ्रेक से महिला विश्व विदाले मुंबई महराष्ट से फैसन डिजाइनिंग में इस्तांतर की उत्पादिक प्राप्त किया है सुनाची सिंगे 2005 में मेरा दिल लेके देखो जैसे फिल्म में लिए वस्ताव डिजाइन करके एक कम्यूम डिजाइन के रूप में अपने पेस की शुरुवात की और उसके बाद फिर कलें फैसन की फैसन वीक की द्वजर नौ के लम्हे फैसन वीक द्वजर आठ में रेप कर भी ली उन्होंने अपनी अभियान की पेस सलमान खान के साथ दबंग से किया था सुनाक्षी सिंग योयो हानी सिंग के साथ एक संगीत वीडियो में दिखाए दी जिसका सिर्शक सूपरेस्टार था 2019 में उन्होंने कमेडी फिलिम टोटल धामाल एक गीत मुंगडा में अभियान किया इसके बाद उन्हों अधित्य राय कपूर संजेदत माधुरेदी चित आलिया भट और अरुट बरुंध हवन सहित कलकारों की टुकडी के साथ परियर रोमांस फिलिम कंकल कलंग में अभि इसवसाई ग्रूब से आच्छा प्रणाशन करने में भी फल रही सुनाची ने फिलिम खंदानी सफाहाना में भी काम किया सनाची सिंद मीशन मंगल में अगले एस्टार होने जिसमें एक कलाकारों की टुकडी है जिसमें अक्षै कुमार बीधा बॉलन और पाशी पन्नू सामिल है वह अजय देगन संजय दत और प्रनीती चोपड़ा के साथ युद्ध ड्रामा फिलिम बोल्च द प्राइड आफ इंडिया में दिखाई दे रहे हैं उसके बाद वह सल्मान खान के साथ दबंग ठीरी में अपनी भूमिका को फिर से निभाएंगे जो प्रभुल देव का निभेशक होगी नारग फदेही एक मोरकन बीरासत की कंडाई तर्ण की अविनेत्री और माडल है वह हिंदी तेलेंगु मलायम और तामिल भाषा की फिल्मों में दिखाई देती है इन्होंने बॉलीवोड फिल्म में रोस में अभियान किया बाद में इन्होंने पूरी जग्गान की बॉलीवोड फिल्म टेंपर में एक विसेस गीत के लिए हस्ताग चलिये इन्होंने बिक्रम भाट बार निर्देशित फिल्म मिस्टर एक्स इम्रान हास्मी और गुर्मित चादरी के साथ भी महस भाट बार निर्देशित विसेस प्रदसन किया दिसंबर 2014 को आरांब इन्होंने पूरी जग्गान की टेंपर पर हस्ताग चलिये जो तेलोंगु सिनेमा में इनके आरांब का प्रतिक थी बाद में इन्होंने बाहु बले दबिलिंग और कीक्टू जैसी फिल्मों में प्रदिसित होने के लिए हस्ताग चलिये जुन 2014 के अंत में इन्हें एक तेलेंगु फिल्म सेर के लिए हस्ताग चलिये आगास 2014 अंत में नारा फातेही के एक तेलेंगु फिल्म लोफार पर हस्ताग चलिये जो पूरी जगंध भारा निर्देशित बारुंतेज के सामने नौमबा 2014 के अंत में नारा फातेही ने आरोपी फिल्म पर हस्ताग चलिये दिसंबर 2014 में नारा फातेही के बीग वास हाउस में परवेस्ट किया जो कि इस में नवे सीजन में एक वाइल्डर कार्ड परवेस्ट थी नारा ने घर के भीदा तिन हापते बिताए जब एक की ये बार्वे हापता दिस बार्वे हापता दिवस पिराशी में बदलेख नहीं होगी नारा 2016 में जलक दिखला जा नारा 2016 में जलक दिखला जा पर एक परते होगी था नारा बटला हाउस प्लिम के कालाकारों में सामिल हो गई अमर दिपाल सिंग बिर्क जनम एकारम अई उने से बानबे में जिने उनके मंच नान ऐसी विर्की से अधिक माना जाता है कि पंजाबी गायक फिलिम अभिनेता और निर्मता हैं उन्होंने अंग्रेज 2004 2014 में हकम निका जौलदार 2014 में निका और किश्मत 2018 में सिवजीत की भूमी का निभाने के लिए जाना जाता है जिसकी कहानी उने से खतर के भारत पाकिस्तान के योद पर वेस्ट है जिसमें अजय देगन तकालीन बोज एयरपोर्ट के इंचार्ज विजय करनिक के केरदार में हैं इस योद के दावरान सिकुरेडन लीडर विजय करनिक होज एयरपोर्ट पर आपनी टीम के साथ मौजुद थे यहां की एयर एस्ट्रिप हवाई पटी तबा हो गई थी इसी दावरान पागिस्तान की तरफ से बारी बंबारी की जा रही थी इस समय एयरवेस पर उनके साथ पचास एयरफोर्ट और साथ दिफ्रेस सिक्रेडी के लोग मौजुद थे बिजय करनी और उनकी टीम ने इलाके की महिलाओं की मदद से हवाई पटी को फिर से तयार किया उन्होंने इलाके की तिन से महिलाओं के साथ मिलकर उसके फिर से तयार किया ताकि भारत सेना की जवानों को लेकर जाने वाली फ्लाइट वहां आसानी से लेंडिंग कर सके। फिलिम की शुरुआत होती जब पाकिस्तान वायू सेना के चेट विबान में भारती फिलिम वायू सेना की हवाई पर्टी पर लगतार बंबर्शाय भारी तबाई के भूज एयरपोट ने इंचाज विजय करने अजय देगन पेस्टितिव से जुडने के कोशिस करते हुए द कहानी एक हफ्ते पीछे जाती है और बताया जाता है कि पूर्व पाकिस्तान बंगलादेश को पस्मी पाकिस्तान पाक के दमन से निकालने में भारत ने सहायदा दी थी जिसे लेकर उने से कत दिसंबर में भारत पाकिस्तान युद छीडा पुर्व पाकिस्तान में भारत की एस्तिती को कंजोर करने के लिए पाकिस्तान ने भारत से पस्मी छत्रों पर हामला किया वो भूज को अपने कब्जोक में करना चाहिए थे रनीती के तहत भीवहिन भारतिय हुआई अड़े पर बंबारी की गई भूजी और वेस्त भारतिय वायु सेना के प्रमुख छेत्रों में से एक हैं जहां पाकिस्तान ने भारी तबाही मचाई थी भारतिय वायु सेना को सीमा सुराचा बल से हावाई पर्टी को बहाल करने के उमिद थी लेकिन वो नहीं हो सकता क्यूंकि उसी समय पाकिस्तान ने लंगवे वाल में भी योज छेट दिया था इसी दवरान हुज के माधापूर की तीन से अग्रामी जादतन मैलाए ने 72 घंटों के भीदर गति ग्रस्त एयर ग्रेस के बरमत करके देश के रच्चा के लिए कदम बढ़ाने के फैसला किया फिल्म इसी घटना के इदिगिर्दी घुमती है कि कैसे बीजय करनी के उस यूद के मातवपूर मुमिका निवाई है ये फिल्म भूच के एक गाउं की उनकी 300 जबाज मैला सकतियों के सिर्दान्त होगी जिन्होंने अपनी जिन्दवी को ताकपर रहकर मातरा तीन दिन में इंडिया एयर फोर्स का रनवे तयार कर डाला था जो कई लोगों नामुम्किन सा दिखाए दे रहे थे ये रनवे में पाकिस्तान की नापाख हरकत के कारण साती ग्रस्त हो गया था आपको बता दे कि इससी असली घटना पर बनी अजय देगन की ये फिल्म ये फिल्म इसी साल 13 अगस्त को रिलीज होई थी जिसे दर्शकों ने काफी अच्छा रिफ्रांस भी मिला महिला सक्ति के इस जजबे को सलाम करते हुए अजय देगन करते हैं कि भूश्द प्राइड आफ इंडिया जिसे 26 दिसंबर रात आठ वजे एस्टार गोल्ड पर दिखा जा रहा है सिलिम तीन से महिलाओ के आदिक विश्वानिय सहायक सलाम करती है जो युद के बीच बीच अपने बच्चों को घर में छोड़कर हवाई मैदान को ठीक करने के चूट गई इन अवरतों ने अपना हिफाजत को अपनी जान और परिवारों को से भी उपर रखा और यहीं चीज उन्होंने असली हीरो बनती है जब मैंने यह कहाई कहानी सुनाई तब से यह मेरे दिल में रह गई है वुज द प्राइड ओफ इंडिया फिलिम एक आगामी भारतिय हिंदी भासा की एक्शन फिलिम है जो अविशेव दुधाया दर नेदेशिस निर्मीत और लिकित है इतिहासिक सच्चाई घटनाओ पर अधारित है